दोस्तों आप देख रहे हैं सुन्दर बिहार आज संडे है और मैं हाजिर हूँ संडे कमेंट बॉक्स लेकर के मचली के शिकार से जुड़ा हुआ कोई भी सवाल है जो सुन्दर बिहार चैनल के उपर कमेंट में आता है हम कोशिस करते हैं कि उसको कमेंट बॉक्स में जवाब अगर संभाव होता है छोटा सवाल है तो हम तुरंत जवाब दे देते हैं अगर ज्यादा समझाने वाला होता है तो हम कोशिस करते हैं संडे को कमेंट बॉक्स में जवाब देने के लिए तो आपके मन में मन में भी अगर कोई सवाल है तो हमें कमेंट कीजिए हम कोशिस किनका है पहला कमेंट है लाइबा खान के तरफ से यह लिखते हैं कि सर शिकार का सही टाइम कौन सा रहता है देखिए सर शिकार के लिए सही टाइम सुबह और शाम को होता है शाम को थोड़ा ज्यादा अच्छा होता है शिकार करने के लिए अगर आप रात को भी शिकार करना चाहते हैं तो आप शाम को काटा डाल देंगे पानी में और वापस आ जाईए और सुबह शिकार किजिए यह सब बॉआल मचली ग्रही मचली ये catfish इस तरह के मचली के लिए आप रात को शिकार करेंगे तो बेहतर है carp fish के लिए आप दिन को ही शिकार कीजिए उमीद करता हूँ आपको जवाब मिल गया है अगला कमेंट है खालिद अमीन के तरब से ये लिखते हैं कि कौन है जो कह रहा है कि मचली नहीं लगेगी तो आपके साथ क्या बेवहार करना है पहले मचली है कि नहीं तुम चेक करो कोई इहसान नहीं कर रहे हो सुंदर बिहार पर ऐसा कमेंट नहीं किया करते इस तरह से लिखे हैं आगे लिखते हैं का अच्छा समझाने वाला मिलेगा नहीं मतलब इतना अच्छा समझाने वाला मिलेगा नहीं कमेंट पढ़के हमें अच्छा लगा ये कमेंट एक चूली आया था हमारे पिछले संडे कमेंट बॉक्स में एक भीवर ने हमें इस तरह से कमेंट किया था कि भा है नहीं मिलेगा दोस्तों जोटा नहीं करूंचिया कभी सिकार इस नहीं शे क MVP दोस्तों साफ नहीं पे लगता है जहां हम घर कम होती है तो हम शराइव लह today है yo पाते हैं जवाब देते हैं मैं दर्शक को घाटियो ही त्किए अच्छा लगता है ओस ता चाह का मैं जे तो अगला कमेंट है everyone can do this Salmani यह लिखते हैं कि बड़ा शिकार करने के लिए कौन सी डोड़ी अच्छी रहेगी हाँ यह अच्छा सवाल है हम अभी आपको एक तस्वीर दिखाते हैं प्लास्टिक की जो डोड़ी होती है वो अच्छी होती है देखिए इस तरह की डोड़ी है जो अभी हाथ में दिखाई दे रहा है स्क्रीन के ऊपर आपको इस तरह की जो डोड़ी है इस से शिकार करने में आसानी होता है देखिए यह बंडल पूरा दिखाई दे रहा है आपको इस तरह प्लास्टिक के डोड़ी आप बजार से खरीद सकते हैं इसमें क्या होता है कितनी भी बड़ी मचली पकल ले यह तूटता नहीं है और रात को आप शिकार करना चाहते हैं तो इस डोड़ी को आप इस्तेमाल कीजिए और बहुत बढ़िया शिकार होता और मजबूत है आपका हूग तूट सकता है लेकिन यह डोड़ी नहीं तूटेगा ज्यादा दिन आप इस चारा का जवाब नहीं मुझे रात में मचली पकड़ने का ट्रिक बताईए रेहु मिर्गल और लिख रहें के जिस मैं कम समय में ज्यादा शिकार कर सकूँ देखिए रात को अगर शिकार करना चाहते हैं तो जो चारा दिन को आप इस्तेमाल करते हैं वही चारा आप रात को भी इस्तेमाल करेंगे और आपको शिकार मिलेगा इसमें एक ट्रिक होता है जब रात को आप शिकार करेंगे तो चारा जो होता है थोड़ा ज्यादा हाड होना चाहिए आपका अगर आप कार फिश का शिकार कर रहे हैं तो अगर बाम मचली बॉल एसनेक हैड या और दूसर मचली शिकार करना चाहते हैं तो आप रात को यह सम्मचली का शिकार बेहतर कर सकते हैं आप क्या करेंगे हूग पानी में डाल करके अगर आप घर से आप कर रहे diskut नजदीक तो आप पानी में डाल कर चारा लगा कर डाल जीए और भर वापस आ जाए यह सुबह याकर अपना विपलाई कीजिएगा थेंक्यू सर अगला कमेंट है कलपनाथ गुपता के तरफ से यह लिखते हैं कि थरी हूक पानी में डालने पर कंडीला डूब जाता है इसके लिए क्या इस्तेमाल करूं कंडीला से इनका मतलब है कि जो बबलर होता है वह डूब जाता है देखिए सर अ रूई के जैसा होता है वह फोम ले लिजिए नहीं तो आप रूई ले लिजिए और उसको पलास्टिक में बांध लिजिए जितना आपका चारा है वजन बरदाश्ट कर सकता है उतना बड़ा आप उसको बांधिये पलास्टिक में और पलास्टिक में बांध करके आप उसक कि चावला होग है उसको इस्ते माल करते हैं तो इसी तरह काम तरीका इस्ते माल करते हैं चोटा बबलर होता है यह कनडील अदिया में बड़को Flower प्लास्टिक को 攻दŗ कर आप अपने हसाब से अपनीट के लिगोma सब्सक्राइब कर दोब में और ऐसा चारा जो की रोहु डालते ही मतलब खा जाए यहां पर बता रहे हैं के लकडी से नहीं मारी जाती है मतलब जो वह फिशिंग रोड होता है उससे शिकार नहीं करते हैं डाइरेक्ट यह धागा या डोरी डाल करके पानी में शिकार करते हैं देखिए सर इस तरह का दिखाया गया है उमीद करता हूं कि आप वीडियो देखेंगे चैनल पर और उस तरह से आप शिकार करेंगे थैंक्यू सर अगला कमेंट है धर्मेश परसाद के तरफ से यह लिखते हैं के तलाब में हूक बेट पर कच्छुआ प्रेशान करता है देखिए सर कच्छुआ प गूंध करके रख लीजिए और फिर क्या की जिए आप शिकार करने के लिए जाए आपको अंदाजा हो जाए कि कच्छुआ ज्यादा आ रहा है सब तो छोटा छोटा गोल गोली के जैसा बना करके कुछ दाना पानी में फेकिए फिर क्या होगा जब कच्छुआ उसको खाए करने के बाद हमें जरूर रिपलाई कीजिएगा थैंक्यू सर अगला कमेंट है सुफियान हकीम के तरफ से यह लिखते हैं भाई तिलापिया फिश बैट के कुछ सवाल नंबर एक में लिखते हैं मैदा के जगह गेहूं का आटा ले लिया तो नंबर दो में लिखते हैं एक का पीला भी पोर्चन मिला दिया तो नंबर तीन उसमें थोड़ा पानी मिला दिया तो क्या होगा संडे कमेंट बॉक्स में बोल रहे हैं जवाब देने के लिए सर अगर आप इस तरह से चारा बना रहे हैं अगर आपको मचली नहीं मिली तो अगर दूसरे लोगों को शिका नहीं मिला तो फिर तो वो तो कमेंट बॉक्स में या जो भी कमेंट करेंगे वो तो नराज हो करके कमेंट करेंगे इसलिए जरूरी है जो हमने आजमाया है उसी को आपको बताया है और दरशकों को बताया है दूसरे लोगों को बताया है आप अपने तरफ से चेक करके देख स नदी में in केकड़ा भ этख प्रेसान करता है क्या करें इसका हूपाये थो खुद केकड़ा है सर आफ किया कि जी अगर किनारे पर कहीं किए्गड़ा मिल जाता है बोल्ट है क्या किवे इसको तोड़ दिज miss और जिदर आप शिकार करना चाहते हैं उधर पानी में चारो तरफ फेंक दीजिए फिर क्या है जो बाकी केकड़ा उधर पानी में होगा वो उनका एक एक बोड़ी का पाट लेके चला जाएगा और फिर आपके पास वो शिकार में नहीं आएगा उमीद करता हूँ आप शिका करके हमें ज़रूर रिप्लाई करेंगे अगला कमेंट है नर्पत मसार के तरफ से यह लिखते हैं कि सर बहती हुई नदी में मचली का शिकार कैसे करें जाल से कौन से जाल से आप शिकार करना चाहते हैं सर जाल भी बहुत किसिम का होता है देखिए मैं दो जाल के बारे में बता रहा हूं, अगर फेकने वाला जाल है, तो आप चराई डाल करके शिकार कीजिए, अगर फसाने वाला जाल है, तो आप क्या कीजिए, जाल के नीचे थोड़ा वजन बांधिये, अगर आप तैर ना जानते हैं, तो पानी में घुसके लगाए, नहीं तो आप बोट का इस् तरह से शिकार हो सकता है, जाल से और भी तरीके से शिकार हो सकता है, मैं कोशिक करूंगा इस पर एक वीडियो बनाने के लिए, अगला कमेंट है समी जाएन के तरफ से ये लिखते हैं कभी बोलते हो के पानी नहीं मिलाना चाहिए कभी बोलते हो के पानी मिलाना चाहिए ये किलियर करिये आप बढ़िया सवाल किया है आपने सर सर हम जहां पर बिना पानी मिलाए चारा का मतलब चारा तयार कर सकते हैं, वहाँ पर क्या जरूरी है हमें पानी मिलाने के लिए, और जहां पर हम बीना पानी के चारा नहीं बना सकते हैं, वहाँ पर हम पानी डालते हैं, इसका मिसाल आप सबजी से ले सकते हैं, अगर एक अच्छा सबजी बनाना जरूरी है, आपको तो संजय समाल के तरफ से यह लिखते हैं कि नदी में मचली पकड़ने के लिए हूग तो मतलब हूग को फ्लॉट कितना दूर होना चाहिए यानि कि हूग से फ्लॉट कितना दूर होना चाहिए देखिए सर अगर आप बरसात के मौसम में शिकार कर रहे हैं पानी गंदा है तो अगर ठंड के मौसम में आप इस्तेमाल करते हैं तो अंदाजा लगाए के नदी कितना गहरा है अगर नहीं पता है तो कम से कम 3 मीटर 4 मीटर 5 मीटर आप बड़ा मतलब फ्लोट से धागा बड़ा रख सकते हैं 5 मीटर काफी लंबा हो जाता है अगर ज्यादा गहरा है तो कोश मशलिया होती है उसके लिए आप यहीं तरीका इस्तेमाल करेंगे उमिद करता हूं सर आप शिकार करके हमें जरूर रिप्लाइ कीजिएगा थेंक्यू सर अगला कमेंट है संदीप थापा के तरफ से वह लिखते हैं कि मैंने मेरे दोस्तों को भी दिखाया हूं आप जो भी क कमेंट करके बताएं मैं उमिद करता हूं कि आप हमेरा हर वीडियो जो आप हमारा हर वीडियो आप देखेंगे और शिकार करेंगे खुश रहेंगे दोस्त मैं आपको फिर से थैंक्यू बोलना चाहूंगा आप जो वीडियो अगर अच्छा लगता है आपको आपको शिकार मिलता है तो अपने दोस्तों को भी शेर कीजेगा इसी तरह ताकि वो भी इससे फायदा उठाएंगे ओके दोस्तों वीडियो काफी लंबा हो गया इसके लिए सॉरी कहना चाहता हूं क्योंकि कमेंट बहुत ज्यादा जरूरी था इसलिए इतना वीडियो लंबा हो गया उमीद करता हूं दोस्त आप शिकार करेंगे और हमें रिपलाई करेंगे ओके दोस्तों सुंदर भीहार देखने के लिए थाइंक्यो शुक्रिया